हेलो दोस्तों, मैथ्स के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज हम लोग मैथ्स के इस वीडियो में polynomials chapter के exercise 2A का question number 5 करेंगे, जो कि r s agrawal के टेक्स्ट बुक से है। वीडियो को पूरा देखें और वीडियो जैसे भी लगती हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ देखो क्वेश्चन नंबर में 5 में क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। देखो क्वेश्चन नंबर 1 दिया गया है कि give an example of a monomial of degree 5, यानी एक मोनोमियल का एक एग्जाम्पल देना है जिसकी डिग्री 5 हो। और मोनोमियल क्या होता है, यानी एक ऐसा polynomial जिसमें एक सिंगल टर्म होता है उसी को मोनोमियल कहते हैं। तो सिंगल टर्म भी लिखना है बट डिग्री क्या होनी चाहिए, 5 होनी चाहिए। तो यहाँ पे डिग्री 5 का मतलब ये हुआ कि जो वेरिएबल का जो हाईएस्ट जो एक्सपोनेंट जो होगा, जो पावर जो होगा वो 5 होना चाहिए। अब देखो जैसे मान लो कि मैंने यहाँ पे एक्स पे पावर 5 मैंने लिख दिया। अब एक्स पे पावर 5 ये एक सिंगल टर्म है, ठीक है, और इसकी डिग्री 5 भी है, क्लियर। तो इस तरीके से आप एग्जांपल दे सकते हैं। आप चाहो तो आप y पे पावर 5 भी लिख सकते हो। तो ये जो एग्जांपल जो मैंने अभी आपको दिया है ना, ये मोनोमियल के एग्जांपल है और इनकी डिग्री क्या है, 5 है। अब देखते हैं हम लोग दूसरा क्वेश्चन। तो दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे देखो दिया ये गया है कि आपको एक एग्जाम्पल लेना है बाइनोमियल का और उसकी डिग्री होनी चाहिए 8। तो बाइनोमियल में क्या होता है कि एक ऐसा polynomial जिसमें दो टर्म हो और डिग्री 8 होने का मतलब यह है कि उसका वेरिएबल में जो हाईएस्ट जो पावर होना चाहिए वो 8 होना चाहिए। तो इस तरीके से आप लिख सकते हो कि जैसे मान लो आपने लिखा है y पे पावर 8 लिखा और प्लस हमने y लिख लिया। अब यहाँ देखो इसमें है दो टर्म, क्लियर, और इन दो टर्मों में यहाँ देखोगे तो वेरिएबल में इस वाले सेक्शन में सबसे ज़्यादा पावर है और वो पावर कितना है, 8। तो किसी भी polynomial में जिस वेरिएबल का हाईएस्ट पावर होगा या एक्सपोनेंट होगा वही जो है polynomial की डिग्री होती है। तो इस polynomial में पहली चीज़ तो दो टर्म है, ठीक है, और इन दो टर्मों में मैंने वेरिएबल y का ही यूज किया हुआ है, बट इसमें क्या है ना, वेरिएबल का हाईएस्ट एक्सपोनेंट 1 है बट इसका क्या है, 8 है। तो हम 8 वाले को लेंगे ना, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड को। क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया गया है कि give an example of trinomial of degree 4। तो अब इसमें तीन टर्म आपको लेने हैं और ध्यान रखना है कि डिग्री कितनी होनी चाहिए, 4 होनी चाहिए। तो आप ऐसे लिख सकते हो एक्स पे power 4 plus x square plus 8। तो अब यहाँ देखो इसमें तीन टर्म हैं बट जो हाईएस्ट जो डिग्री जो है वो 4 की है। तो एक और एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ। मान लो आपने लिखा है y पे पावर 4 plus y cube plus six, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो पोलिनोमियल लिखा है वो वाई के टर्म में लिखा है, लेकिन यहाँ पे देखो जो हाईएस्ट पावर जो है वो फोर का है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर लीजिएगा। अब एक आखिरी क्वेश्चन करते हैं हम लोग। अब यहाँ पे देखो दिया गया है कि एक एग्जाम्पल लेना है मोनोमियल का और उसकी डिग्री ज़ीरो होनी चाहिए। अब मोनोमियल का मतलब क्या है, पोलिनोमियल जो लिखा जाएगा उसमें सिंगल टर्म ही होना चाहिए, सिंगल टर्म रहेगा तभी तो मोनोमियल होगा। बट डिग्री जीरो होने के लिए ज़रूरी है कि अब आपको सोचना होगा कि कौन सा पोलिनोमियल ऐसा होता है जिसकी डिग्री जीरो होती है, तो वो होता है कांस्टेंट पोलिनोमियल, यानी कोई न्यूमेरिकल नंबर आप लिख लीजिए। तो यहाँ पे हम अगर मान लो हमने सेवन अपन फाइव लिखा है तो ये एक सिंगल टर्म है, ठीक है, और ये क्या है, कांस्टेंट पोलिनोमियल है। और कांस्टेंट पोलिनोमियल की डिग्री क्या होती है, ज़ीरो होती है। आप माइनस टू भी लिख सकते हो, आप एट लिख सकते हो, आप अंडर थ्री लिख सकते हो। तो ये जितने भी एग्जाम्पल जो लिए गए हैं ना, ये सब मोनोमियल हैं और सब के सब कांस्टेंट हैं, और कांस्टेंट पोलिनोमियल की डिग्री क्या होती है, ज़ीरो होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।